नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है CCNP course module के अंदर। आज हम बात करेंगे लेक्चर नंबर 52 के बारे में, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है OSPF का, जिसका नाम है LINK state advertisement. OSPF के अंदर LSA टाइप्स क्या होते हैं, कैसे वो अपना डेटाबेस बनाते हैं और कैसे उनके द्वारा हमारा राउटिंग टेबल आगे बनता है, इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे पूरे का पूरा थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट। और आने वाले वीडियोस के अंदर हम प्रैक्टिकली भी चेक करेंगे कैसे LSA टाइप्स आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं। Welcome to A2IT online, my name is Rajeev Kumar. अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। तो बात करते हैं OSPF के LSA टाइप्स के बारे में। इस वीडियो को लाइक करें, लेटेस्ट टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल A2IT online को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो दोस्तों OSPF के LSA टाइप्स के अंदर अगर मैं आपको बताऊं, OSPF हमारा एक लिंक स्टेट डेटाबेस बनाता है और उस लिंक स्टेट डेटाबेस के अंदर बाय डिफॉल्ट जो LSAs चलते हैं that are seven LSAs, ठीक है, क्योंकि हम CCNP के बिहाफ पे बात कर रहे हैं। वैसे तो सात के बाद आठ LSA, nine LSA, नौ, दस, ग्यारह तक LSA होते हैं, लेकिन जो बाय डिफॉल्ट हमारे पास आएंगे वो सात LSA आएंगे, जिसका नाम है LSA टाइप वन से स्टार्ट करता हूं। Router LSA, network LSA, summary LSA, summary ASBR LSA, उसके बाद ऑटोनोमस सिस्टम बाउंड्री राउटर के बाहर के LSAs होते हैं वो करने हैं हमने। उसके अलावा NSSA LSA से आता है, तो बहुत सारे आते हैं। तो एक बार मैं आपको इसको एक्सप्लेन कर देता हूं और आपको बता देता हूं कि कैसे काम करते हैं ये। तो आप देख सकते हैं मेरे पास व्हाइट स्क्रीन आ गई है यहाँ पे। तो मैं आपको पहले बता देता हूं कि जो LSA है वो लिंक स्टेट एडवर्टाइजमेंट है। तो हम LSA वन से लेके सात तक बात करेंगे, four, five, six and seven. LSA type one होते हैं मेरे राउटर LSA। राउटर LSA होते हैं जो मेरे अपने एरिया से आते हैं या फिर मेरे इंटरनल रूट्स जो होते हैं, इंट्रा रूट भी इसके अंदर आते हैं, ठीक है, जो मेरे अपने इंट्रा नेटवर्क मतलब जो सेम एरिया के रूट हैं वो सारे के सारे राउटर LSA में आते हैं। LSA टाइप टू जो होते हैं that are network LSA, लेकिन ये हर एक राउटर में नहीं आपको मिलेंगे। क्यों? क्योंकि Network LSA तभी आते हैं अगर आप ब्रॉडकास्ट नेटवर्क यूज कर रहे हो और आपके डीआर और बीडीआर बन रहे हो। उसके अलावा मेरे पास थर्ड LSA है Summary LSA. दोस्तों हमने मल्टी एरिया OSPF का काम किया था, आपको याद है कि मैंने आपको बताया था मल्टी एरिया OSPF कैसे काम करता है। जितने भी रूट आपके बाहर से आते हैं वो सारे के सारे Summary LSA में आते हैं। तो अगर आप सिंगल एरिया और मल्टी एरिया यूज कर रहे हो तो तब तक तो आपके थ्री LSA ही आते हैं। लेकिन उसके बाद एक होता है हमारा LSA type four and five.
LSA type 4 होता है जी ASBR, autonomous system boundary router. ये LSA होता है मेरा जो राउटर रीडिस्ट्रीब्यूशन कर रहा है। जी हाँ, OSPF करने के बाद हम एक टॉपिक करेंगे रीडिस्ट्रीब्यूशन। रीडिस्ट्रीब्यूशन का मतलब है कि जब दूसरे के राउटर से रूट आते हैं, तो इसको हम डिस्कस करेंगे रीडिस्ट्रीब्यूशन टॉपिक के बाद। तो पांचवा LSA होता है हमारा एक्सटर्नल LSA, जो ASBR राउटर के बाहर से आते हैं। जैसे मान लो कोई रूट EIGRP से आ रहा है, कोई रूट RIP से आ रहा है, तो वो सारे एक्सटर्नल LSA होते हैं। उसके अलावा LSA type 6 होते हैं हमारे Multicast LSA, ये हमारे सिस्को के राउटर्स के ऊपर काम नहीं करते। और जो LSA type 7 है मेरे, LSA type 7 मेरे NSSA LSA हैं। तो ये जो LSAs होते हैं हमारे, ये Not-so-stubby area LSAs हैं। तो ये हमारे थे 7 LSA, और 7 LSA के बाद हर एक राउटर को हम प्रैक्टिकली, हर एक LSA को हम प्रैक्टिकली डिस्कस करेंगे। तो बने रहिए हमारे चैनल के साथ और नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम प्रैक्टिकली इसको एक्सप्लेन करेंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much. इस वीडियो को लाइक करें, लेटेस्ट टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल A2IT Online को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें।